अस्सलाम वालेकुम viewers, I am Sadia Rajput और आज की वीडियो है simple and easy mehndi designs के बारे में। जैसा कि आप लोगों को पता है कि लड़कियों को mehndi लगाने का बहुत शौक़ होता है, लेकिन कुछ लड़कियां ऐसी होती हैं जिनको mehndi लगाने का शौक़ नहीं होता। लेकिन मुझे पर्सनली mehndi लगा mehndi लगाना अच्छा लगता है, ठीक है। तो मैंने आज की वीडियो में कुछ आपसे डिज़ाइन शेयर किए हैं जो बहुत सिंपल है, easy हैं। मुझे mehndi लगाने का, मुझे mehndi मतलब मेरे हाथों में लगी हुई हो मुझे अच्छी बहुत लगती है, लेकिन मुझे उस तरह से लगानी नहीं आती कि एक प्रोफेशनल वे से बहुत अच्छी mehndi लगा लूँ, बस थोड़ा बहुत डिज़ाइन काम चला लेती हूँ। तो उसके लिए मैंने सोचा कि क्यों ना मैं एक वीडियो बना लूँ। और ये जो mehndi के डिज़ाइन हैं ये हैं बहुत सिंपल हैं, बहुत easy हैं। और अगर फिर भी आप लोगों को mehndi के डिज़ाइन समझ नहीं आते तो मेरी थोड़ी सी आगे आप जब वीडियो देखेंगे तो आपको नज़र आएगा कि उसमें कुछ मैंने टैटूज़ ऐड किए हैं। वो टैटूज़ के ये होता है कि जस्ट जैसे स्टिकर्स होते हैं, mehndi के स्टिकर्स होते हैं, वो वो आप लगाते हैं अपने हाथ पे और उसको उतार लेते हैं स्टिकर को, नीचे mehndi का डिज़ाइन बना हुआ आ जाता है। तो ये देखें कि कितना एक आसान सा तरीका है कि आप किस तरह से mehndi लगा सकते हैं। और सबसे ज़्यादा जो डिज़ाइन अच्छा लगता है वो मुझे ये वाला जो मैं अभी लगा रही हूँ ये अच्छा लगता है, क्योंकि ये जो है वो क्या है, होता भी सिंपल सा है और ये नहीं कि आपका हाथ पूरा भरा हुआ हो। आजकल जो ट्रेंड चल रहा है वो ये नहीं है कि आपका पूरा हाथ भरा हुआ है। जैसे आप ब्राइडल mehndi भी देखते हैं तो पहले बहुत ही होता था कि पूरे पूरे हाथ भरे हुए होते थे, पूरे पाँव जो है वो भरे हुए होते थे mehndi से। आजकल बहुत सिंपल और डिसेंट तरह की mehndi लग रही होती है। और जब आप कोई मूवीज़ वगैरह में भी कोई शादी का फंक्शन हो रहा होता है तो उसमें आप mehndi देखते हैं तो वो सिंपल ही क्या होता है, इसको गोल्ड टिक्की बोल रहे होते हैं। इस तरह से सेंटर में कुछ ना कोई डिज़ाइन होता है, ये बिल्कुल सिंपल। और कुछ लोगों को भरी हुई mehndi पसंद होती है तो मैंने उसके लिए ये वीडियो ऐड की। अब वो क्या कर सकते हैं, किस तरह से एक ताज सा बना सकते हैं और इसके साथ साथ इसको आप बहुत खूबसूरती से डेकोरेट कर सकते हैं। अगर आप इस mehndi को देखें तो ये बहुत सिंपल है और बहुत easy है, इसमें कोई मुश्किल काम नहीं है और आपका हाथ ज़्यादा भरा हुआ भी नहीं लगेगा, सिर्फ ऊपर होगी और आगे से फिंगर्स का डिज़ाइन होगा। अगर आप फिंगर्स के डिज़ाइन ऐड करते हैं तो ये बहुत खूबसूरत होते हैं। आप डिफरेंट नेट से और भी खूबसूरत खूबसूरत फिंगर्स के डिज़ाइन देख सकते हैं। जस्ट आप अगर आप mehndi जस्ट फिंगर्स पे भी लगाते हैं तो वो भी बहुत खूबसूरत लगती है। बस सिर्फ फिंगर्स पे लगाएं, बेशक आधी फिंगर्स पे आप लगाएं और उसके साथ आप गोल वाला कोई भी डिज़ाइन डाल लें। या अगर आपने सिंपल ये करना है तो आप जो है वो ये जो ऊपर आपकी जगह होती है जहाँ पे mehndi स्टार्ट हुई है, इन्होंने की है, वहाँ पे आप कर सकते हैं। इसके अलावा जो आजकल एक और डिज़ाइन चला हुआ है, जैसे किसी की शादी होती है तो उसमें अब तो mehndi का ट्रेंड ही नहीं रहा उस तरह से, वो सिंपल अपने सीधे हाथ पे लिखवा लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल जिससे भी शादी हो रही होती है, हस्बैंड का नाम की दुल्हन, ठीक है, तो इस तरह से मतलब आप लिखवा सकते हैं। ये भी आजकल एक ट्रेंड है। अभी आपको यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ कि इस mehndi का स्टाइल, अगर mehndi थोड़ा सा बीच में गैप हो, जैसे नुक्ते नुक्ते यहाँ पे डॉट डॉट है, अगर ये हो तो इससे mehndi जो है वो बहुत खूबसूरत लग रही होती है। अब हमारे पास mehndi होती है डिफरेंट तरह की, ठीक है, जिसमें कुछ mehndi आजकल फ़ौरन कलर दे देती हैं, वो mehndi अच्छी नहीं होती जो फ़ौरन कलर दे देती है।
अब जो पाकिस्तान में mehndi मिलती है क्योंकि वो इमरजेंसी ऑन होती है तो फ़ौरन कलर दे देती है। सबसे पहले मैं आपको दिखा दूँ ये mehndi फिंगर्स के डिज़ाइन की कितनी खूबसूरत है। अच्छा तो मैं बात करी थी mehndi की कि कुछ कुछ जो है वो थोड़ा एकदम से कलर दे देती हैं, लेकिन वो जल्दी से उतर भी जाते हैं। लेकिन जो ओमान में mehndi मैंने देखी, मैंने जब लगाई तो उसका ये था कि कलर उसका आया ही नहीं। मतलब जब मैंने लगाई तो mehndi का कलर आया ही नहीं, बिल्कुल नहीं आया। और उसके एक दो दिन के बाद वो आहिस्ता आहिस्ता डार्क होना शुरू हो गया है mehndi का कलर। तो इट्स मीन कि यहाँ पे वो जो केमिकल्स डालते हैं वो नहीं डालते, ख़ालिस mehndi है, असली mehndi है। अब mehndi जो है वो दो तीन कलर्स में आ जाती है। आजकल तो डिफरेंट डिफरेंट कलर्स आ चुके हैं, लेकिन पर्टिकुलरली दो कलर्स होते हैं, एक होता है ब्लैक और एक होता है ब्राउन। अगर मैं आपको इनको यूज़ करने का तरीका बताऊँ तो आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने ब्लैक कलर की आउटलाइन देनी है और आउटलाइन दे के आप वो जो ब्राउन या रेडिश कलर होता है आप उससे उसको फिलिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो ये ब्लैक और रेड कलर की mehndi की फिलिंग बहुत प्यारी लग रही होती है, इस तरह से आप कर सकते हैं। लेकिन नॉर्मली जो हम लोग mehndi यूज़ कर रहे होते हैं उसका कलर रेड ही होता है। रेड इन सेंस कि आप जल्दी उसको धो लेते हैं तो वो रेड कलर आ जाता है। अब मैं जो टैटू वाली और स्टिकर्स mehndi बता रही थी वो ये वाला डिज़ाइन था। इसमें आप देखें जस्ट उसने mehndi की पूरी ऐसी उसको फैला के लगा दी। जिसको mehndi नहीं लगाने आती, मेरे जैसा बंदा वो ये काम कर सकता है। mehndi आपने ऐसे फैला के लगा देनी अच्छे तरीके से। अब ये लग गई, आप देख सकते हैं मैं स्टिकर उठा रही हूँ। तो जब आपने स्टिकर उठाया तो नीचे पूरे का पूरा mehndi का डिज़ाइन बना हुआ आपको नज़र आ गया। तो ये कितना आसान तरीका है ये mehndi का। और अगर आप लोगों को ऐसी mehndi चाहिए तो आप मुझे बता भी सकते हैं, मैं आपके लिए ले भी आऊँगी, ठीक है। तो ये एक mehndi का तरीका था कि आप इस तरह से mehndi जो है वो लगा सकते हैं। अब जो नेक्स्ट mehndi है ये भी आपको एक ट्रिक है, मतलब मैंने mehndi की ना यहाँ पर कुछ ट्रिक्स शेयर की हैं। ये simple आपने किसी भी चीज़ की कैप उतारनी है, जैसे ये पेन की कैप उतार सकते हैं, परफ्यूम के ऊपर से वो उतार सकते हैं, सर्कल्स बनाने हैं और उन सर्कल्स को आपने उनको एक आउटलाइन दे देनी है, ठीक है। आउटलाइन देने के बाद simple आप उनमें लाइंस लगाएंगे। अब आप इसमें लाइंस लगा रहे हैं। अब लाइंस लगाने के बाद आपने तीनों जो आपने सर्कल्स बनाए हैं इन तीनों में आपने छोटे छोटे बॉक्सेस बना लेने हैं। जब ये सारी फिलिंग हो जाएगी तो आप देखिएगा कि इसका डिज़ाइन कितना प्यारा लगेगा। अब ये देखिए आपने इस तरह से इन सब जो चार आपने सर्कल्स ये किए हैं ना ड्रॉ, अब आपने इन सबको ज्वाइन कर देना है और आपके पास एक mehndi का स्टाइल बन जाएगा। तो ये भी एक न्यू डिज़ाइन था कि आप किस तरह से mehndi जो है वो लगा सकते हैं। इसी तरह से आपके पास और भी डिज़ाइन मैं आपको दिखाती जाऊँगी। तो होप सो कि आप लोगों को समझ आ रही होगी कि आप किस तरह से इजीली mehndi लगा सकते हैं और डिफरेंट ट्रिक्स के थ्रू आप किस तरह से mehndi लगा सकते हैं, ठीक है। अब आप ये डिज़ाइन देखें, मैंने कोई भी ऐसा डिज़ाइन नहीं सिलेक्ट किया जो कि पूरे ऊपर शोल्डर से मैंने लिया हो, ठीक है। simple आपके बाजू से थोड़ा सा ऊपर से आप इस तरह से mehndi लगा सकते हैं। अच्छा, मुझे जो mehndi पसंद है वो पसंद है जिसमें ज़्यादा सारे डॉट डॉट्स होते हैं। अब जो डॉट्स वाली mehndi होती है वो देखने में बहुत खूबसूरत लग रही होती है, उसकी एक अलग से लुक आती है। तो अब ये वाली mehndi का डिज़ाइन देखें, अच्छा, एक और बात, यहाँ पे मतलब पाकिस्तान में भी स्टिकर्स वाली mehndi मिलती है, लेकिन उतना ज़्यादा ट्रेंड नहीं चला हुआ। यहाँ पे स्टिकर्स वाली mehndi का बहुत ज़्यादा ट्रेंड है। और कैसे ट्रेंड है कि सिंपल आपने स्टिकर को जो आपने कोई पीस मतलब एक जैसे बच्चों के स्टिकर्स होते हैं ना एबीसी वाले, इस तरह से एक बड़ा सा पेज सा होता है, उसके ऊपर सारे स्टिकर्स होते हैं। आपने जो स्टिकर लगाना है वो अपने अपने हाथ, वो आपने कट करना है, उसको अपने अपने हाथ पे पेस्ट करना है। पानी की मदद से आपने उसको इस तरह से स्लैश करना है, ठीक है। पानी की मदद से आपने उसके ऊपर ऐसे हाथ लगाना है और उसके बाद जब वो थोड़ा सा ड्राई हो जाए तो आपने क्या करना है कि आपने उस स्टिकर को, ठीक है, उतार लेना है। जैसे ही आप स्टिकर उतारेंगे तो अंदर से आपके पास एक mehndi आ जाएगी जो कि बहुत प्यारी सी होगी। अब वो जो स्टिकर होते हैं वो ब्लैक कलर में भी हो सकते हैं, वो स्टिकर जो है वो रेड कलर में भी हो सकते हैं। तो जो आप लोगों का फेवरेट कलर है अब वो वाला स्टिकर सेलेक्ट करें और अपने हाथ पे खूबसूरत सी mehndi लगा लें। तो mehndi आप लोग मुझे बताइएगा कि क्या आप लोगों को भी mehndi लगाने का शौक़ है या नहीं है। अगर आप लोगों को mehndi लगाने का शौक़ नहीं है तो फिर आप क्या कर सकते हैं, अगर आपको मतलब कभी आपने कोई इवेंट में लगानी पड़ जाती है तो आप सिंपल क्या करें, mehndi मत लगाएं, आप मार्कर्स लें, ठीक है, और मार्कर्स से आप mehndi लगा लें। अच्छा, अब नेल वाली mehndi अलग होती है, वैसे तो कहते हैं कि वो हाथों पे नहीं लगानी चाहिए, लेकिन क्योंकि मेरे हाथों में कलर बहुत लाइट आता था तो मैं क्या करती थी, अब कलर तेज़ आता है तो मैं क्या करती थी उस टाइम कि जो नाखून वाली mehndi होती है ना वो मैं अपने हाथों पे लगा लेती थी, ठीक है। तो उससे ये होता है कि कलर जो है वो तेज़ आ जाता है, एकदम से आ जाता है और एकदम से उतर भी जाता है, तो कोई मसला नहीं है, हमने तो फंक्शन के लिए लगानी होती है तो एक दो घंटे भी चल जाए तो सही होता है। तो इस तरह से मैंने आज की अपनी वीडियो में आप लोगों से कुछ mehndi के डिज़ाइन शेयर किए। होप सो कि आप लोगों को ये mehndi के डिज़ाइंस अच्छे लगे होंगे। आप लोगों को इनको, आप लोग इन mehndi के डिज़ाइंस को ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने घर में और देखिएगा कि क्या एज it is ये mehndi के डिज़ाइंस लगते भी हैं कि नहीं। क्योंकि हम नॉर्मली देखते हैं कि हम जब ख़ुद कोई चीज़ देख रहे होते हैं तो हमें लग रही होती है कि ये चीज़ तो बहुत easy है, इसको तो लगाना बहुत आसान है, लेकिन जब आप खुद ट्राई करते हैं तो फिर आपको पता चलता है कि ये तो बहुत मुश्किल थी, इसको लगाना तो बहुत मुश्किल था। तो इसलिए मैंने बोला आप लोगों को कि आप लोग इसको एक दफ़ा घर में ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि क्या ये mehndi के डिज़ाइंस आप लोगों के लिए easy हैं या मुश्किल हैं। अगर easy हैं तो आप लोग नॉर्मली आप किसी और को भी लगा सकते हैं, लेकिन पहली ट्राई बेशक आप किसी बच्चों के हाथ पे कर लें या फिर पहली ट्राई आप लोग अपने हाथ में कर लें। तो इस तरह से आप लोग क्या कर सकते हैं कि mehndi सीख सकते हैं। और अगर आप mehndi सीखना चाहते हैं तो इसका बेस्ट वे ये होता है कि आप लोग जो है वो कोई मिरर ले लें, कोई शीशा ले लें, ठीक है, और शीशे के ऊपर जो है वो mehndi लगाया करें, इससे आपके हाथों में सफाई आएगी mehndi लगाने के लिए। तो आज की पूरी वीडियो इसके बारे में थी। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़ and have a nice day.